Haryana के पूर्व मुख्यमंत्री भूपेंद्र सिंह हुड्डा ने Haryana की जनता में अपनी पैठ दिखाने के लिए 15 जनवरी से चलो गांव-गांव नामक अभियान शुरू करने की योजना तैयार कर ली है। इस अभियान के तहत भूपेंद्र सिंह हुड्डा रथ में सवार होकर गांव-गांव जाएंगे और लोगों से संपर्क कर उन्हें भाजपा सरकार के क्रियाकलापों से अवगत कराकर भाजपा के खिलाफ एकजुट होने का आह्वान करेंगे। इस यात्रा के लिए तैयार किए जा रहे रथ में सभी तरह की सुख सुविधाएं होने के इंतजाम किए जा रहे हैं। पूर्व मुख्यमंत्री भूपेंद्र सिंह हुड्डा ने Haryana में कांग्रेस की सत्ता आने से पहले गांव-गांव यात्रा कर किसानों से संपर्क किया था। उसके बाद चुनाव में कांग्रेस पार्टी को पूर्ण बहुमत मिला, लेकिन भजन लाल के नेतृत्व में कांग्रेस को मिले पूर्ण बहुमत के बाद भी भजन लाल की बजाय भूपेंद्र सिंह हुड्डा को Haryana में कांग्रेस की सत्ता की कमान सौंपी गई थी। भूपेंद्र सिंह हुड्डा के 10 साल के राज में कई तरह के आंदोलन हुए। सत्ता की कुर्सी से उतरने के बाद उन्हें कर्मचारी, किसान और अन्य वर्ग के लोगों की परेशानी दिखाई देने लगी। पिछले दो सालों से तो वह जनता के बीच जाकर लोगों की समस्याएं उठाकर भाजपा सरकार को घेरने में लगे हैं। Haryana से कांग्रेस की सत्ता जाने के बाद प्रदेश में लगातार 10 साल तक मुख्यमंत्री रहे भूपेंद्र सिंह हुड्डा को कांग्रेस पार्टी ने उपेक्षित किया हुआ है। इसकी बानगी इस बात से लगती है कि 10 साल प्रदेश का मुख्यमंत्री रहने वाले व्यक्ति को न तो कांग्रेस नेतृत्व ने प्रदेश कांग्रेस की कमान सौंपी और न ही उन्हें विधानसभा में कांग्रेस पार्टी के नेता का पद दिया। कांग्रेस ने किरण चौधरी को विधानसभा में कांग्रेस की नेता का पद दिया हुआ है, लेकिन उनके समर्थन में प्रदेश में ना तो अपने अलावा कोई विधायक है, ना ही प्रदेश की जनता में उनका कोई खास प्रभाव है। प्रदेश अध्यक्ष भी ऐसे नेता को बनाया हुआ है जिसका नेतृत्व प्रदेश के कांग्रेस के विधायक अभी तक नहीं स्वीकार कर पाए। Haryana में कांग्रेस के सतारह विधायक हैं, पर इन विधायकों को प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष अशोक तंवर अपने पक्ष में खड़ा नहीं दिखा सके। Haryana में भूपेंद्र सिंह हुड्डा की अपेक्षा के चलते उनके समर्थक तेरह विधायक कांग्रेस नेतृत्व को कई बार भूपेंद्र सिंह हुड्डा को कांग्रेस का प्रदेश अध्यक्ष बनाए जाने की मांग पूरी न करने पर अल्टीमेटम दे चुके हैं। इतना ही नहीं, भूपेंद्र सिंह हुड्डा पार्टी नेतृत्व की उपेक्षा से दुखी होकर दो बार प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से मुलाकात कर नई राह पकड़ने की संकेत भी दे चुके हैं। अब Haryana में भूपेंद्र सिंह हुड्डा ने अपना दम जनता में दिखाने के लिए 15 जनवरी से प्रदेश में गांव-गांव रथ पर जाने का नया गेम खेला है। हुड्डा का यह गेम कांग्रेस पार्टी के लिए नई परेशानी खड़ी कर सकता है, क्योंकि भूपेंद्र सिंह हुड्डा के इस अभियान को रोहतक, झज्जर और सोनीपत जिलों से भरपूर समर्थन मिलने की उम्मीद है। इन तीनों जिलों में भूपेंद्र सिंह हुड्डा जनता पर तगड़ी पकड़ रखते हैं। इस यात्रा में भूपेंद्र सिंह हुड्डा को यदि तीनों जिलों के अलावा पूरे प्रदेश में जबरदस्त समर्थन मिलता है तो इससे भूपेंद्र सिंह हुड्डा के समर्थकों का उत्साह बढ़ेगा। जनता के उत्साहवर्धन से गदगद होकर समर्थकों समेत कांग्रेस पार्टी को भी लात मार सकते हैं। इसलिए इस रथ यात्रा को सफल बनाने की रणनीति में प्रदेश भर के हुड्डा समर्थक जुट गए हैं। हुड्डा समर्थक इस रथ यात्रा के माध्यम से अपनी शक्ति का एहसास कराने के लिए कोई भी कोर कसर बाकी छोड़ना नहीं चाहेंगे, क्योंकि अशोक तंवर के प्रदेश अध्यक्ष रहते हुए उन्हें कांग्रेस पार्टी में इतनी तवज्जो नहीं मिल रही है जो भूपेंद्र सिंह हुड्डा के राज में मिली है। हुड्डा की इस रथ यात्रा की सफलता के बाद प्रदेश कांग्रेस नए समीकरण उभर सकते हैं। देखना है कि हुड्डा अपनी इस सियासी गेम में किस किस को प्रभावित कर पाते हैं। M S Nirmal, Aaj news. Please हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और देखी गई वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें।